हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Arcvila Interiors पे। अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं देन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर की अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। सो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि wallpaper लगाते टाइम किन किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए जिससे कि wallpaper में बाद में दिक्कत ना आए, देखने में भी अच्छा लगे एंड उसकी लाइफ भी अच्छी रहे। सो, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग है बिकॉज इसमें हम इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो, चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाउ चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि wallpaper दिखता कैसा है। सो wallpaper कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है। ये रोल के फॉर्म में आता है, जब आप मार्केट में परचेस करेंगे तो ये रोल के फॉर्म में आपको मिलेगा। सेकेंड, एक रोल में जो है वो 50 स्क्वायर फीट आपको wallpaper मिलता है। एंड जो ये wallpaper के डिज़ाइंस होते हैं ये आपको डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस मिल जाएंगे, इसमें डिज़ाइंस की कमी नहीं है wallpaper में। Okay, based on your choice, okay, आप अपने पसंद से अपने uh, पसंद की डिज़ाइन की wallpaper आप परचेज कर सकते हैं। सो, सबसे पहला पॉइंट है कि गुड क्वालिटी ऑफ wallpaper को आप परचेज करो, क्योंकि अगर आप सस्ते wallpaper को लगवाते हैं सो लंबे टाइम में वो आपको दिक्कत देगा, ठीक है, वो ज़्यादा टाइम तक चलता नहीं है एंड बाद में वो क्या होगा, निकल जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा, उस, उसके कलर फेड पड़ जाएंगे। ऑलराइट, सो आप अच्छे क्वालिटी का wallpaper लगवाइए, good quality of wallpaper you should purchase and apply on wall. पहला ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नाउ दूसरा पॉइंट, जिस वॉल पे आप wallpaper लगवा रहे हैं सबसे पहले उस वॉल को आप चेक करिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो जो वॉल है उसकी लेवलिंग प्रॉपर नहीं है, अप्स एंड डाउन्स हैं। अगर अप्स एंड डाउन्स होंगे, एंड जनरली ये किस वजह से आता है, अगर प्लास्टर वर्क अच्छे से नहीं हुआ है देन आपको अप्स एंड डाउन्स की समस्या देखने को मिलेगी। अगर जो वॉल है उसमें पेंटिंग हुआ ही नहीं है, नया वॉल है, प्लास्टर हुआ है, सो उसमें जो है अगर आप पनिंग नहीं कराना चा-, नहीं कराना चाहते हैं तो मत कराइए, लेकिन उसमें पहले पुट्टी का काम कराइए, पुट्टी कराइए, फिर घिसाई अच्छे से करवाइए, उसके बाद आ, उस पर जो है प्राइमर की एक कोट लगवाइए एंड देन उस पर आप जो है wallpaper फिक्स करवाइए। ओके, एंड अगर पुराना वॉल है सो पुराने वॉल पे आप डायरेक्टली wallpaper को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर वॉल में लेवलिंग नहीं है, अप्स एंड डाउन्स हैं, देन आप क्या करिए, पेंट को हटवाइए, पनिंग करवाइए, पनिंग कराने के बाद पुट्टी, पुट्टी के बाद प्राइमर, प्राइमर के बाद देन wallpaper लगवाइए। पनिंग क्या होता है? पनिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें थिन लेयर ऑफ पीओपी को जिस वॉल पे लेवलिंग करवाना होता है उस पर अप्लाई करते हैं, जिससे पूरी वॉल जो होती है वो एक प्रॉपर शेप, एक प्रॉपर लेवलिंग में आ जाता है। उसमें अप्स एंड डाउन्स की जो प्रॉब्लम थी वो इशू हट जाता है। ना कुछ लोग सोचेंगे कि बजट बढ़ जाएगा, सो ज़रूर बजट थोड़ा बढ़ेगा, लेकिन देखने में wallpaper और जो वॉल है वो बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर आप नहीं कराना चाहते पनिंग, कोई बात नहीं, डायरेक्ट आप आ, जो है wallpaper फिक्स करा सकते हैं। ओके, लेकिन ध्यान रहे अगर नया वॉल है जिस पे प्लास्टर वर्क हुआ है उस पर डायरेक्ट wallpaper को अप्लाई नहीं कराना है। सो, एक ये सही तरीका है, सही प्रोसेस है, जिससे क्या होगा कि जो wallpaper की लाइफ है वो बढ़ जाएगी एंड वॉल की भी लाइफ बढ़ जाएगी। सो, दोनों को कंसीडर करते हुए मैं आपको ये सजेशन दे रहा हूँ। ऑल राइट, एंड मैं कहीं भी लगवाता हूँ wallpaper को, सो मैं ध्यान रखता हूँ कि प्राइमर हो गया हो तभी मैं wallpaper को अप्लाई करवाऊँ, या तो वॉल पुराना है तो उसमें पेंट हुआ ही होगा तो डायरेक्ट उस पर wallpaper लगवा देते हैं। अगर लेवलिंग सही तरीके से है तो देन मैं ओनर को जो है सजेशन देता हूँ कि ये ये सिनेरियो है, अगर आप चाहें तो विदाउट वॉल विदाउट पनिंग या विदाउट रिमूवल ऑफ पेंट पे जा सकते हैं, डायरेक्ट wallpaper लगवा सकते हैं, या तो पहले पूरे पेंट को हटा के पनिंग करा के वापस से पुट्टी लगवा के प्राइमर लगवा के देन wallpaper लगवाएं। ऑल राइट, अदरवाइज होता क्या है ना कि आपने wallpaper तो लगवा दिया, लेकिन जहां अप्स एंड डाउन्स होंगे ना वो साफ साफ दिखता है। सो लाइट पड़ने पे ये चीज़ें साफ साफ दिखती हैं एंड देन बड़ी मतलब अजीब सा लगता है, वो पूरा इन्वायरमेंट जो है ना वो ख़राब हो जाता है पूरे रूम का, पूरे स्पेस का, पर्टिकुलर स्पेस का, चाहे वो ड्राइंग हो चाहे वो बेडरूम हो, कहीं भी आप लगवाते हैं तो। सो, इसलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, जब भी आप wallpaper को फिक्स कराएं, मैंने जैसे बताया था स्टार्टिंग में कि wallpaper जो है वो रोल के फॉर्म में आता है। सो जो रोल का विड्थ होता है ना वो 21-22 इंच होता है, ठीक है, मीन्स लेस देन 2 फीट, 2 फीट में 24 इंच होता है। सो वो 21 और 22 इंच लमसम इतना चौड़ा होता है। एंड अगर आप जब उसको एक तरफ से लगाना शुरू करोगे, सो एक तरफ आपने लगा दिया, जब आप एक साइड लगा के दूसरी तरफ आप शिफ्ट होना शुरू करोगे, सो होता क्या है ना कि अगर उसमें कुछ डिज़ाइन बनी है, सो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि डिज़ाइन मैच करे। जब दूसरा साइड आप लगाना शुरू करो तो उसका जो जो मैच करना चाहिए डिज़ाइन, अदरवाइज अगर वो अप डाउन हुआ तो थ्रू आउट पूरा wallpaper आपको अप डाउन दिखेगा, डिज़ाइन मैच नहीं करेगा। सो जैसा एक wallpaper दिखना चाहिए वो कैसा दिखेगा, बीच बीच में अप्स एंड डाउन दिखेंगे, सबको पता चल जाएगा कि ये जो wallpaper लगा है वो पार्ट्स में लगाए गए हैं। सो ध्यान दीजिएगा कि कट टू कट फिक्स हो। ओके, जो डिज़ाइन है, जैसे मान लीजिए फ्लावर का डिज़ाइन है wallpaper में, ओके, एंड एक वॉल में मान लीजिए एक वॉल आपका जो है लंबाई गुणे चौड़ाई अगर हम बात करें दस बाई दस का है, तो ten cross ten means hundred square feet, and wallpaper एक एक सेट में कितना आ रहा है एक रोल में पचास स्क्वायर फीट, तो दो wallpaper लगेंगे।
सो, जैसे ही आप एक तरफ से लगाना शुरू करोगे एंड फॉर एग्जांपल एंड में जो है फ्लावर का हाफ पोर्शन कट है और जब दूसरे साइड से लगाना शुरू करोगे तो जो दूसरा पोर्शन है वो दूसरे साइड में दिया रहेगा, तो वो मैच करे, देन ही आप उसको उस तरह से लगवाइए। ओके, जिससे थ्रू आउट एक जैसा डिज़ाइन दिखे, पैटर्न अच्छे से दिखे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था। जब आप wallpaper को फिक्स करवाएं तो ध्यान दें कि जो दरवाज़ा, जो डोर होता है उसका फ्रेम, डोर फ्रेम होता है, चौखट जिसको हम बोलते हैं, या विंडो हो गया, या कोई इलेक्ट्रिकल पैनल है, सो उस जगह पे जब wallpaper को लगाया जाए ना, सो जैसे डोर फ्रेम से wallpaper को जब स्टार्ट करते हैं लगाना, सो हमेशा कुछ एक्स्ट्रा पोर्शन wallpaper का छोड़ देना चाहिए, ठीक है, लेके चलना चाहिए कि जब wallpaper फिक्स हो जाए, जब उसको कट करेंगे सो वहाँ पे wallpaper और डोर फ्रेम के बीच में गैपिंग नहीं दिखेगी। अदरवाइज हुआ क्या कि आपने जो है कट टू कट फिक्स कर दिया wallpaper को, आपने डोर फ्रेम से ऐसे अटैच करके लगा दिया। सो हुआ क्या, जब आप फिक्स कर दोगे ना, कुछ टाइम बाद आप देखेंगे ना वहाँ पे आपको गैप, हल्का सा गैप दिखेगा, वन एम एम का गैप दिखेगा, तो जो वॉल होगा वो दिखना शुरू हो जाएगा। सो इसीलिए हमेशा कुछ एक्स्ट्रा पोर्शन आपको लेके चलना है, कहाँ पे जितने किनारे हैं, जो भी आपके डोर फ्रेम्स है, विंडो फ्रेम है, इलेक्ट्रिकल पैनल है, वहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा पोर्शन आपको लेके चलना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। सो कभी-कभी क्या होता है ना, इलेक्ट्रिकल बॉक्स आते हैं छोटे-छोटे, जिसमें जंक्शंस हम जिसको बोलते हैं, वाइट कलर के ढक्कन लगे होते हैं, कैप होता है। सो वहाँ पे क्या करना है कि उन, उनको छुपाना नहीं है, उनको हमेशा कट करके दिखाना है। सो होता क्या, कभी इलेक्ट्रिकल में कुछ दिक्कत आई, ठीक है, वायरिंग में कुछ इशू आ गया या कहीं से वायर एक्स्ट्रा लेके जाना हुआ, सो wallpaper से अगर पूरे वॉल को कवर कर देंगे तो वो जंक्शन पॉइंट भी अगर कवर कर देंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ से पाइप कौन सा गया है। सो इसीलिए उसको कभी ढकना नहीं चाहिए। उसको जहाँ जहाँ आपको वो कैप दिखे, वाइट कलर का कैप होता है, आप इमेज में देख सकते हैं, वहाँ पे आपको क्या करना है, wallpaper के इस पोर्शन को हटा देना है, ठीक है, जिससे पता रहे कि हाँ यहाँ पे जंक्शन है, यहाँ से वायर पास हुआ है। जंक्शन वो पॉइंट होता है जहाँ से एक से ज़्यादा डायरेक्शन में वायर पास होते हैं। Okay, so it is very important. Now अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अगर किसी वॉल पे आप wallpaper लगवा रहे हैं तो ध्यान दें कि उसमें सीलन की समस्या ना हो। अगर सीलन की समस्या है, उसमें आपको दिखता है कि नमी है पूरे वॉल में, या कहीं से नमी आ रही, किसी पर्टिकुलर पोर्शन पे भी नमी आ रही है, सो पहले आप ध्यान दें कि वो नमी ठीक हो। ओके, नमी हो सकता है किस वजह से सीलन वहाँ पे आ रही है, बगल वाले जो आपके नेबर में मकान बना है उसकी वजह से आ सकता है प्रॉब्लम, ठीक है, उनके वॉल में सीलन की इशू होगा, सो आपके वॉल में सीलन का समस्या आएगा। या हो सकता है आपके ही वॉल में कहीं वाटर की पाइपलाइन गई हुई, उससे समस्या आ रहा है। सो अगर ये चीज़ है तो पहले इसको रिजॉल्व करें। अगर रिजॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो परमानेंट आना ही आना है, आपको पता है, देन उस सिनेरियो में क्या है, पहला ऑप्शन तो है wallpaper आप उस वॉल पे मत लगवाइए, और दूसरा ऑप्शन ये है कि उसमें आपको वाटर प्रूफ प्लाई लगवानी पड़ेगी, चार एम एम की पतली सी प्लाई होगी, उसको पूरे वॉल में लगवाना पड़ेगा।
ओके, देन उसके बाद ही जो है wallpaper को आप फिक्स करवाएं। अदरवाइज हुआ क्या कि अगर आपने सीलन वाले वॉल पे डायरेक्टली wallpaper को अप्लाई कर दिया, ठीक है, आप इवन पनिंग भी कराएंगे ना तो पनिंग जो पीओपी की पनिंग जो लेयर अप्लाई होगी वो भी कुछ टाइम बाद निकल जाएगा। सो सबसे बड़ा दुश्मन है पानी। पानी पेंट का भी दुश्मन है, पीओपी का भी दुश्मन है, wallpaper का भी दुश्मन है, इवन लकड़ी जो फर्नीचर है उसकी भी दुश्मन है। सो पहला ऑप्शन है कि wallpaper मत लगवाइए। दूसरा ऑप्शन है कि पूरे वॉल पे आप वाटर प्रूफ प्लाई को अप्लाई करिए। अगर आपको प्लाई के बारे में जानकारी चाहिए, कितने टाइप्स के, कौन से ग्रेड के प्लाई होते हैं, नॉन वाटर प्रूफ, वाटर प्रूफ, तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो आप देख सकते हैं, मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है प्लाई के बारे में, ठीक है। सो आप उस पर फोर एम एम का प्लाई लगवाइए, प्लाई लगवाने के बाद देन आप उस पर wallpaper को अप्लाई करा सकते हैं। ओके, बट मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, या जितने पोर्शन पे नमी आ रही है उतने पोर्शन पे आप प्लाई लगवा सकते हैं, ये एक सेकेंडरी ऑप्शन है, तो आप उस पर भी जा सकते हैं। सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो भी आपको ध्यान में रखना है कि जिस वॉल पे आप wallpaper लगवा रहे हैं उस वॉल पे जितने भी इलेक्ट्रिकल बोर्ड्स जो सर्किट्स लगे हैं उसमें जो पैनल लगा होता है ना, कवर पैनल, उसको निकाल के फिर wallpaper लगवाना है। ऐसा नहीं कि उसको आप नहीं निकलवाएं, डायरेक्टली आपने wallpaper लगवा दिया, तो उसमें क्या होगा, अगेन जैसे डोर फ्रेम और वॉल के बीच, wallpaper के बीच में गैप था दिख, दिखता, वैसे ही इस केस में पैनल और wallpaper के बीच में गैपिंग आ जाएगी। सो वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। सो बेटर ऑप्शन ये है कि वॉल जितने भी बोर्ड्स हैं उसका पैनल कवर जो है वो निकालना है, wallpaper लगवाना है, फिर जो भी बोर्ड्स हैं वो एक्स्ट्रा कटिंग करके wallpaper को हटाना है, एंड देन अगेन जो है कवर को आप फिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छा फिनिश, अच्छा लुक देखने को आपको मिलेगा। आई होप आपको अब समझ में आ गया होगा जितने पॉइंट्स को हमने डिस्कस किया है। एंड कभी भी आप अपने घर में wallpaper लगवाने के बारे में प्लान करेंगे देन ये टिप्स आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। ओके, एंड इस वीडियो को आप आ, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। मैं ऐसे ही आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहूँगा। सो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नया थॉट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।